हेलो प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सभी आई होप आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे बच्चों इस वीडियो में हम डिस्कुस करेंगे S.E.R.T. के द्वारा शुरू किये गए पठन अभियान के तहट क्लास थर्ड की माच्स की वर्कशीट नमबर 41 जो की 8 मार्च 2022 की वर्कशीट है और बच्चों इसका थीम है फामिली आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे तो इनमें कोई 4 गलती या 4 अंतर ढूरने हैं तो देखिए पहली गलती या अंतर ये है कि यहाँ पे सर्फ 2 लाइन है जबकि यहाँ पे 3 लाइन है यहाँ पे देखेंगे इस बड़ी लाइन के बाद सर्फ 3 लाइन है जबकि यहाँ पे 4 लाइन है तो दूसरा अंतर ये हो गय तीसरा अंतर आप देखेंगे कि यहाँ पे चोटी सी प्लेट रखी है जो कि यहाँ पर नहीं है और इसके लावा हम देखते हैं कि यहाँ पे चार लाइन है जब कि यहाँ पे सिर्फ तीन लाइन है ठीक है अगला प्रश्ण है नया घर, सिद्धी का नया घर तैयार है, नया घर बनने की खुशी में एक छोटा सा कारिक्रम आयोजित किया गया है सजावट का काम सिद्धी और सकी बहन रिद्धी को दिया गया है घर में तीन रंगोलियां बनाना तै हुआ, दोनों ने सोचा कि रंगोली को रंग विरंगे दियों से सजाएंगे तो अब इसके बाद हमें ये कह रखा है कि सबसे पहले उन्हें घर के बाहर एक दस पत्यों वाली बड़ी सी रंगोली बनानी है वे हर पत्यों में गुलाबी रंग के 5 दिये लगाना चाहती हैं तो बताएये उन्हें कितने गुलाबी रंग से रंगने होंगे तो बचो देखो, 10 पत्यां बनानी है और हर एक पत्यों में 5 दिये रखने है तो 10 को हम अगर 5 से गुड़ा कर देते हैं तो आंसर आ जाएगा 50 यानिकी 50 तो इसका मतलब 50 दियों की जरूरत इन दोनों को पड़ेगी अगला प्रेशन है कि वे दोनों घर के बरामदे में 8 पतियों वाली रंगोली बना कर हर पति को 7 हरे दियों से सजाना चाहती है तो उन्हें कितने दिये हरे रंग के रंगने होंगे तो अगला प्रेशन है कि बैठक के अंदर 6 पतियों वाली छोटी सी रंगोली बनाई जाएगी हर पति को 5 पीले दियों से सजाने का सोचा गया है तो उन्हें कितने दियों को पीला रंगना होगा तो देखिए यहाँ पे पतिया है 6 और हर एक पति में 5 दिये आ रहे हैं तो 6 को हम 5 से गुणा कर देंगे आंसर आजाएगा 30 और इसके बाद चौथा प्रेशन है कि सभी रंगोली को सजाने के लिए उन्हें कुल कितने दिये रंगने होंगे तो देखिए पहले थे 50 दिये उसके बाद है 56 दिये और उसके बाद है 30 दिये और कुल मिला के उन्हें कितना रंगना होगा तो इनको जोड़ देंगे आंसर आजाएगा 136 136 अब आपके पेरिंस के लिए सुझाव है कि बच्चो को बताईए कि घर के सभी कारियों में सारे सदस्यों की भागिदारी महत्वपून होती है तो बच्चो ये थी आज की हमारी मांस की वरक्षीट and I hope आप सभी को ये वरक्षीट बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी और बच्चो कर आपको वीडियो पसंद आई है तो उसको जरूर लाइक करें अपने फ्रेंज के साथ भी शेयर करें और इस चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें थैंक यू